हेलो दोस्तों, मेरा नाम है चंदन। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको SEOquake यूज़ करना है, कैसे आपको इस एक्सटेंशन से पेज इन्फो का पता करना है, title, meta keyword, description, internal linking, density, जैसे कीवर्ड की डेंसिटी होती है one word, two word, three word, three word, four word, कितने वर्ड के जैसे आपको कीवर्ड होते हैं, ये सब चीज़ें आपको कैसे पता करना है। किसी भी वेबसाइट का अलेक्सा रैंकिंग, जैसे हम कोई गूगल में सर्च करते हैं तो उसकी जो अलेक्सा रैंकिंग है कैसे आपको पता करना है और कैसे आपको उस Domain का एज का पता करना है, ये सब चीज़ें दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत खास होने वाली है जो लोग पहले से ब्लॉगिंग करते हैं, जिन लोगों की पहले से वेबसाइट है, या जो लोग अभी वेबसाइट बनाना चाहते हैं, अपना ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं और एडसेंस से अर्निंग करना चाहते हैं, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत अच्छी होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे कि कैसे आपको इस एक्सटेंशन को यूज़ करना है, यानी कि अपने गूगल क्रोम में लगाना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है गूगल वेब स्टोर, ठीक है, या गूगल क्रोम वेब स्टोर भी आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे गूगल वेब स्टोर सर्च करता हूँ। अब सर्च करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट नंबर पर आ जाता है क्रोम वेब स्टोर, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्रोम वेब स्टोर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है SEOQUAKE, ठीक है। उसके बाद इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको ग्रीन कलर का एक यहाँ पे एक्सटेंशन दिखाई दे रहा है। इसको आपको क्या करना है कि ऐड टू क्रोम करना है। दोस्तों यहाँ पे ऐड टू क्रोम मेरा इसलिए नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि मैंने यहाँ पे पहले ही से ही अपना क्रोम एक्सटेंशन लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको शो हो रहा है SEOquake करके, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड टू आपको क्रोम करना है। जब आप ऐड टू क्रोम कर दोगे तो आपको इस तरह का यहाँ पे दिख जाएगा एक्सटेंशन लगा हुआ, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि कैसे आपको यूज़ करते हैं, ठीक है, कैसे आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पे हम जैसे कुछ भी सर्च मार लेते हैं। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ व्हाट इज़ SEO, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे व्हाट इज़ SEO search किया तो यहाँ पे आपके नॉर्मली यहाँ पे one two three four five six ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा होगा। जब तक आप इस एक्सटेंशन को यूज़ नहीं करोगे ये सब चीज़ें आपको नहीं आएगा। सेकंड हम बात करते हैं यहाँ पे अलेक्सा रैंकिंग। इस जो ये मॉज डॉट कॉम है, जो वेबसाइट है, जो कंपनी है, उसका अलेक्सा रैंकिंग कितना है, फोर पॉइंट जीरो सेवन के, ठीक है। अब age domain, domain age one nine nine eight, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी एट में इस Domain को रजिस्टर किया गया है गोडैडी पे या कहीं भी जो जो यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं Domain को, ठीक है। अब यहाँ पे इस पे जाते हैं हम सर्च इंजन लैंड पे, ठीक है। इनकी जो अलेक्सा रैंकिंग है two six point three K, ये 2006 में इस Domain को रजिस्टर रजिस्ट्रेशन किया गया है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इस टूल से मिल जाता है। अब हम बात करते हैं कि इस वेबसाइट, जैसे इस वेबसाइट को हम ओपन करते हैं, इस वेबसाइट पे हमें जैसे टाइटल, डिस्क्रिप्शन और यूआरएल, ये सब चीज़ें हमें कीवर्ड वगैरह ये सब चीज़ें हमें पता करना है। तो कैसे करना है आपको वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आपको क्या करना है कि एक वेबसाइट को ओपन करना है। मान लो ये वाली वेबसाइट है, ठीक है, हमने ओपन कर ली। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे इस एक्सटेंशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस वेबसाइट की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे क्या कर लेते हैं, पेज इन्फो पे इनका पेज का इन्फो हम जान लेते हैं, ठीक है। इनका यहाँ पे टाइटल आ जाता है what is SEO, search engine optimization, ठीक है, मीटा कीवर्ड, मीटा डिस्क्रिप्शन और यहाँ पे इंटरनल लिंक, एक्सटर्नल लिंक और सर्वर, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे शो हो जाते हैं। किसी वेबसाइट की अगर आपको इन्फॉर्मेशन पता करनी है तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम सेकंड नंबर पर आते हैं, तो यहाँ पे यूआरएल, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे देख सकते हैं। किसी भी वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन अगर आपको निकालनी है तो इस एक्सटेंशन से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं हम इंटरनल पे। अब इस वेबसाइट, ये जो कंपनी है या वेबसाइट है, इसमें कितने इंटरनल लिंक हैं, कितने इनके पेजेस हैं, इनके पेजेस बने हुए हैं, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। इनके कितने पेजेस बने हुए हैं, 59 पेजेस, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन आप किसी भी वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन इस एक्सटेंशन से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे और भी लिंक हैं, ठीक है। ये इंटरनल लिंक था, ये एक्सटर्नल लिंक है, तो ये सब आप पता कर सकते हैं बहुत से अच्छे से। अब आता हम कीवर्ड पे, डेंसिटी, ठीक है। अब इनके इस वेबसाइट के अंदर कितने कीवर्ड यूज़ किए हुए हैं, तो ये कीवर्ड आपको यहाँ पे सारा दिख सकते हैं, आप निकाल सकते हैं। हम निकालते हैं फॉरवर्ड कीवर्ड टेबल, ठीक है। अब ये जितने भी कीवर्ड है फॉरवर्ड के हैं, ठीक है, S E O, S E O, S E M local, क्या है, retail, S E M local, retail Google, ठीक है, टेबल ऑफ SEO factor. तो इनके यहाँ पे इतने कीवर्ड इन्होंने यूज़ किए हैं, कीवर्ड आपको यहाँ पे सारे शो हो जाते हैं। मतलब ये जो एक्सटेंशन है बहुत ही अच्छा एक्सटेंशन है। लोगों की भी वेबसाइट बनी हुई है या पहले से बनी हुई है, अपनी वेबसाइट को रैंक करने चाहते हैं कीवर्ड को, उनके लिए ये एक्सटेंशन बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। उनके लिए एक्सटेंशन बहुत अच्छा है, इसलिए इस एक्सटेंशन को यूज़ कीजिए, बहुत अच्छी एक्सटेंशन है। इससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। जैसे कोई भी कीवर्ड आप सर्च करते हैं तो यहाँ पे नीचे आपको दिख जाता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ, एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। अब जैसे यहाँ पे आपने सर्च किया है what is SEO, तो यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पे रैंकिंग और इस यहाँ पे क्या हो गया, एलेक्सा रैंकिंग कितने है इसकी, twenty six point zero three K, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और, Domain एज, ठीक है, इस Domain को कब रजिस्टर किया गया था, तो ये सब चीज़ें आपको मिल जाता है। अब मैं यहाँ से ऐसे ऑफ करूँगा तो यहाँ पे ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ पे ऑफ करता हूँ तो यहाँ पे आ गया, सिंपल आ गया जैसे गूगल में आता है सर्च करके, ठीक है। अब इसे ऑन करते हैं तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिर से शो होने लग जाते हैं। तो ये एक्सटेंशन बहुत अच्छा एक्सटेंशन है, इस एक्सटेंशन को यूज़ कीजिए, ठीक है। यूज़ करने के बाद आपको ये सब चीज़ें यहाँ पे इंफॉर्मेशन देखनी है किसी वेबसाइट की। उसके बाद आपको कीवर्ड रिसर्च करना है और कीवर्ड को रैंक करने की कोशिश करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको पहले देखना है। जैसे आपका कीवर्ड है, मेन कीवर्ड मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। आपका कीवर्ड है what is SEO, तो यहाँ पे जो टॉप टेन में जो रैंक कर रहे हैं, ठीक है, वन टू थ्री मतलब फोर फाइव वेबसाइट आप चेक कर लीजिए, ठीक है। आपको क्या करना है कि ओपन करना है, यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपको इस एक्सटेंशन पे क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है पेज इन्फो पे, और पेज इन्फो के बाद आपको देखना है कि इस वेबसाइट पे इन भाई साहब ने जो इन्होंने आर्टिकल लिखा हुआ है, इन लोगों ने टाइटल में क्या डाला हुआ है, मीटा कीवर्ड में क्या डाला हुआ है, डिस्क्रिप्शन में क्या डाला हुआ है, ये सब चीज़ें आपको देखना है। उसके बाद आपको थोड़ी बहुत जो इन लोगों ने डाला है वो आपको भी डालना है। सेम आपको यहाँ से कॉपी नहीं करना है, थोड़ा सा अपना कुछ लिखना है और थोड़ा सा यहाँ से उठा लीजिए, उसके बाद यूज़ कर लीजिए, ठीक है। अगर ये वेबसाइट रैंक कर रहे हैं थोड़ा सा आप भी रैंक कर सकते हैं इसमें, ठीक है। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता हूँ, लेकिन आप रैंक कर सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको सबसे पहले देखना है, उसके बाद आपको आर्टिकल लिखना है, ठीक है। तो दोस्तों I hope you कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें SEOquake को यूज़ करना है, कैसे आपको इसे सारी वेबसाइट की इंफॉर्मेशन निकालनी है और कैसे आपको ये इन्फॉर्मेशन निकाल के जज करके आपको अपने वेबसाइट के कीवर्ड रैंक करना है, ठीक है। तो दोस्तों आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया है। तो इस, इस मैं तो यही कहना चाहूँगा कि इस एक्सटेंशन को यूज़ कीजिए, अच्छे से यूज़ कीजिए और बार-बार यूज़ कीजिए, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपसे एक चीज़ फिर से कहना चाहूँगा कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।